Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं शेयर कर देता हूँ आपके साथ अपनी salary स्लिप, जिससे आपको पता चल जाएगा salary का ग्रोथ कैसा है pwd में, असिस्टेंट इंजीनियर की salary में, ठीक है। तो salary और जो स्टेटस होता है किसी भी जॉब का, वो सबसे ज़्यादा आकर्षित करता है कैंडिडेट्स को उस जॉब की तैयारी करने के लिए, ठीक है। तो salary तो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, और स्टेटस, स्टेटस तो pwd का सबसे ऊपर है uttarakhand में। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए uttarakhand में जो है वो सबसे ज़्यादा दिक्कत है वो है कनेक्टिविटी की, और कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए जो एकमात्र एग्जीक्यूटिंग एजेंसी है वो है pwd। pwd का आपने देखा होगा uttarakhand में सबसे ज़्यादा बजट भी है, ठीक है। अगर यूपी की बात देख लेते हैं तो यूपी में law and order main issue है, लेकिन जो uttarakhand में है वो कनेक्टिविटी और इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिसके लिए जो नोडल सेंट, नोडल एजेंसी है वो pwd है। pwd की इंपॉर्टेंस आप इसी बात से समझ सकते हैं कि जो pwd एस ओ आर इशू करता है, शेड्यूल ऑफ रेट्स जिसे बोलते हैं, वो सारे डिपार्टमेंट फॉलो करते हैं, चाहे वो इरीगेशन हो, चाहे वो माइनर इरीगेशन हो, चाहे वो आर डब्ल्यू डी हो, चाहे वो मनरेगा हो, तो सारे डिपार्टमेंट pwd का ही एस ओ आर फॉलो करते हैं, ठीक है। pwd नोडल की तरह भी काम करता है इन सारी एजेंसीज़ के ऊपर भी, ठीक है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ अपनी salary स्लिप। देखिए ये जो salary स्लिप है ये है नवंबर महीने की, नवंबर 2021 की। मैंने ज्वाइन किया था जनवरी 2017 में, तो मेरे को हो गए हैं 4 साल 11 महीने, तो मेरे लगभग लगभग 4 इंक्रीमेंट लग चुके हैं इसमें, ठीक है। तो अगर आपको अपनी salary आपको कितनी मिलने वाली है ज्वाइनिंग के बाद वो आप जानना चाहते हैं, तो इसमें इनसे इस salary में से इंक्रीमेंट हटा दीजिए, बैक कैलकुलेशन कर लीजिए पूरी मेरी salary की, तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपकी salary कितनी होने वाली है, नेट salary, ठीक है। इंक्रीमेंट हटा दीजिए क्योंकि आपका कोई इंक्रीमेंट नहीं होगा। छप्पन हज़ार सौ रुपये आपका बेसिक पे हो गया, उसमें एच आर ए जो आप जिस भी सिटी में पोस्टेड रहेंगे उसका एच आर ए अकाउंट कर लीजिएगा, और डी ए जो करंट में चल रहा है जो कि आज की डेट में 31% हो गया है, तो वो कैलकुलेट कर लीजिएगा। और उसके बाद आपका हो गया हिल अलाउंस जो कि फिक्स रहता है, अगर प्लेन में पोस्टेड है तो वो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और प्राइवेसी की वजह से मैंने इसमें से कुछ अपना नाम और अपने ऑफिस का एड्रेस
रिमूव कर दिया है।
तो एक बार नज़र मार लेते हैं salary स्लिप पे, ठीक है। तो ये हो गई मेरी salary स्लिप, नवंबर महीने की salary स्लिप है ये, और ये पोस्ट हो गई मेरी असिस्टेंट इंजीनियर की, यहाँ पे जो लिखा हुआ है। अच्छा, कुछ कैंडिडेट्स कमेंट सेक्शन में पूछे थे क्लास 1 की जॉब है क्लास 2 की, ये है क्लास 2 की जॉब। क्लास 1 की जॉब है एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की, जो प्रमोशन होने के बाद क्लास 1 ऑफिसर बन जाता है, ठीक है। डीए का रेट देख लेते हैं 28%, ठीक है। ये 28% जो करंट अभी uttarakhand में चल रहा है, और आज ही अनाउंस हुआ है कि ये 31 हो गया है, 3% इंक्रीमेंट हो गया है, तो 31 हो गया आज की डेट में। तो देख लेते हैं बेसिक पे। देखिए जो, अ, असिस्टेंट इंजीनियर की जो जॉब है वो छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ का स्केल है, लेवल 10 की जॉब है, ठीक है। जो स्टार्टिंग पे बेसिक पे है वो से बोलते हैं छप्पन हज़ार सौ रुपये, ठीक है। तो क्योंकि मेरे को 4 साल हो गए हैं तो मेरे 4 इंक्रीमेंट लग गए हैं, तो मेरा बेसिक पे जो है वो हो गया है तिरसठ हज़ार सौ रुपये, ठीक है। इसकी कैलकुलेशन मैं आपको दिखा देता हूँ।
छप्पन हज़ार सौ रुपये है मेरा स्टार्टिंग बेसिक पे, ठीक है। हर साल तीन परसेंट का इंक्रीमेंट लगता है, तो पहले साल इंक्रीमेंट हो गया आपका वन पॉइंट ज़ीरो थ्री से इसे मल्टीप्लाई कर देते हैं तो सत्तावन हज़ार सात सौ तिरासी रुपये पहले साल इंक्रीमेंट के बाद हो गया। नेक्स्ट अगेन मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये दूसरे साल के बाद हो गया इंक्रीमेंट के बाद, इंटू में अगेन मल्टीप्लाई कर देते हैं तीन परसेंट, ये तीसरे साल हो गया, और नेक्स्ट ये आपका चौथे साल, तो ये आ जाता है तिरसठ हज़ार सौ रुपये राउंड ऑफ करके, जो कि मेरा बेसिक पे अभी जो चल रहा है, ठीक है। इसकी कैलकुलेशन देख लिया आपने, तो बेसिक पे की कैलकुलेशन देख ली। अब मैं दिखा देता हूँ डीए, डीए की कैलकुलेशन दिखा देता हूँ आपको। तिरसठ हज़ार सौ रुपये मेरा जो बेसिक पे है उसका ट्वेंटी एट परसेंट निकाल लेते हैं, इंटू में पॉइंट टू एट कर देता हूँ, तो ये आ गया सत्रह हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये, जो कि बेसिक पे salary स्लिप में दिख रहा है। नेक्स्ट आ जाते हैं आपका एच आर ए के ऊपर। एच आर ए देखिए, एच आर ए जो है Uttarakhand स्टेट को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, बी टू कैटेगरी और एक है सी कैटेगरी और एक है अदर कैटेगरी, ठीक है। तो जो मेरी जो करंट लोकेशन है वो आ जाती है अदर कैटेगरी में। तो Uttarakhand में एच आर ए के तीन रेट बने हुए हैं, एक है आठ परसेंट, एक है दस परसेंट, एक है बारह परसेंट। कौन कौन सी लोकेशन हैं जो कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है देख लेते हैं। एच आर ए के लिए Uttarakhand में तीन कैटेगरी बनी हुई है। कैटेगरी जो पहली है वो है बी टू, नेक्स्ट कैटेगरी है सी और थर्ड कैटेगरी है अदर्स की कैटेगरी। बी टू में है बारह परसेंट का एच आर ए का रेट, जो कि आपका एच आर ए का ध्यान दीजिए कि जो आपका जो बारह परसेंट है या दस परसेंट है, जो आठ परसेंट है, वो आपका स्टार्टिंग बेसिक पे पे लगेगा। छप्पन हज़ार सौ रुपये जो स्टार्टिंग बेसिक पे है उस पर परसेंटेज कैलकुलेट होगा। डीए की तरह नहीं है कि जो आपका जो करंट बेसिक पे है उस पर कैलकुलेट होगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान देने वाली है कि जो आपका एच आर ए है वो स्टार्टिंग वाले बेसिक पे पे ही लगेगा और वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, वो चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया पहली कैटेगरी देहरादून, मसूरी, पौड़ी, नैनीताल एवं रानीखेत, तो इसमें बारह परसेंट का रेट है। कैटेगरी सी जो कि सेकंड कैटेगरी है वो जिला मुख्यालय, जिस भी डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर जो होते हैं, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में दस परसेंट का रेट मिलेगा। और इन वाली सिटीज़ में जो ये सिटीज़ मेंशन है, काशीपुर, रुद्रपुर, हल्द्वानी, काठगोदाम, रुड़की, भवाली, चक्राता, इन सब में टेन परसेंट का हो गया। और जो अदर्स वाली कैटेगरी है उसमें एच आर ए का रेट है वो एट परसेंट, जो आज की डेट में मेरा है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, तो एच आर ए की कैलकुलेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो H R A forty five hundred है ये कैसे आया, इसकी कैलकुलेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने आपको पहले बताया था कि जो एच आर ए का जो परसेंटेज है वो स्टार्टिंग बेसिक पे से कैलकुलेट होता है, ना कि करंट बेसिक पे से, ठीक है। तो स्टार्टिंग बेसिक पे जो मेरा था छप्पन हज़ार सौ रुपये, उसके हिसाब से एट परसेंट देख लेते हैं, जो किया जाता है चवालीस सौ अड़तालीस रुपये, जो कि राउंड ऑफ हो गया हो गया है पैंतालीस सौ रुपये, ठीक है। ये हो गया H R A. Hill allowance, hill allowance उन लोगों को मिलता है जो हिल्स में पोस्टेड है, क्योंकि मैं हिल्स में पोस्टेड हूँ तो मेरे को फाइव फोर्टी रुपीज़ का अलाउंस है। तो इसकी कैलकुलेशन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो हिल अलाउंस है वो होता है ten percent of grade pay.
ग्रेड पे जो होता था वो पहले चलता था सेवन्थ कमीशन से पहले, तो चौवन सौ का ग्रेड पे है ए का, तो उसके हिसाब से चौवन सौ का ग्रेड पे के हिसाब से टेन परसेंट इन्होंने निकाला हुआ है, जो कि हो जाता है फाइव फोर्टी रुपीज़, ठीक है। चौवन सौ का ten percent five forty rupees. तो ये हिल अलाउंस ये कांस्टेंट रहता है, इसमें कोई इंक्रीमेंट नहीं रहता, ये थ्रू आउट द सर्विस आपका सेम रहेगा, ठीक है। अब देख लेते हैं एनपीएस का एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, जो गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है। गवर्नमेंट जो कंट्रीब्यूट करती है वो है फोर्टीन परसेंट, ठीक है। फोर्टीन परसेंट की कैलकुलेशन देख लेते हैं। अभी जो बेसिक पे है मेरा वो है तिरसठ हज़ार सौ रुपये, ठीक है। और जो salary मानी जाती है वो मानी जाती है बेसिक प्लस डीए, जो कि मेरा चल रहा है अभी सत्रह हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये, ठीक है। टोटल ये हो गई मेरी salary, ठीक है, eighty thousand seven hundred sixty eight rupees. अब इसका गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है फोर्टीन परसेंट, जो कि हो गया पॉइंट वन फोर, जो कि आ जाता है ग्यारह हज़ार तीन सौ सात रुपये, ठीक है। ये हो गई एनपीएस की गवर्नमेंट की कंट्रीब्यूशन। अब बात हुई आपके कंट्रीब्यूशन की। आपका कंट्रीब्यूशन है आठ हज़ार सतहत्तर रुपये। देखिए आप करते हैं दस दस परसेंट कंट्रीब्यूट और गवर्नमेंट करती है चौदह परसेंट कंट्रीब्यूट। जो टेन परसेंट का शेयर है वो आपकी salary से डिडक्ट होता है, तो ये डिडक्शंस में मेंशन कर रखा है। तो टेन परसेंट कितना हो गया, टेन परसेंट की कैलकुलेशन दिखा देता हूँ मैं आपको। मैंने आपको बताया था जो आपकी salary होती है वो होती है बेसिक प्लस डीए, तिरसठ हज़ार सौ रुपये प्लस डीए जो सत्रह हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये हो गया, इसका टेन परसेंट कितना हो गया, आठ हज़ार छिहत्तर रुपये, जो कि मेरा एनपीएस कंट्रीब्यूशन है, जो मेरी salary से डिडक्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका S G H S contribution. ये है state government health scheme contribution, जो कि ग्रेड पे के हिसाब से डिसाइड होता है। देखिए ये फिक्स रहता है, इसकी इसमें कोई इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट नहीं होता। ये सेवन सिक्स फिफ्टी रुपीज़ है, जो कि चौवन सौ के ग्रेड पे के हिसाब से फिक्स है। अड़तालीस सौ से लेकर चौवन सौ का जिसका ग्रेड पे है उसका साढ़े छः सौ रुपये है, और जो लेवल सेवन है शायद उसमें चार साढ़े चार सौ रुपये है, तो ये फिक्स रहता है, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आपका जी I S. Ji I S होता है ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम। दो सौ रुपये काटते हैं salary में से हर महीने, और दो लाख का इंश्योरेंस रहता है। किसी भी ट्रेजेडी या किसी भी एक्सीडेंट में आपको दो लाख का इंश्योरेंस मिलता है, ठीक है। ये लास्ट हो गया एनपीएस एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। ये जो आपने देखी ली है, ये ग्यारह हज़ार तीन सौ आठ की कैलकुलेशन हमने देख ली है। अच्छा, आप ये अगर सोच रहे हैं कि डिडक्शन में क्यों लिखा हुआ है, देखिए हमारी जो salary होती है गवर्नमेंट एम्प्लॉय की वो basic pay plus DA plus HRA plus hill allowance. आप एनपीएस एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन को ऐड करके अपनी salary में मत देखिएगा, ठीक है। ये इसीलिए डिडक्ट कर ली गई है, ठीक है। तो ये जो एनपीएस जो गवर्नमेंट का जो शेयर होता है वो आपकी salary में काउंट नहीं होता, ठीक है। गवर्नमेंट ने शेयर दिया जो इसमें ऐड हो रखा है वो डिडक्ट भी कर लिया, ठीक है। तो आपकी salary जो है उसमें से नेट जो salary है वो हो गई ये, ठीक है। तो ये तो मैंने दिखा दिया आपको अपनी salary स्लिप। तो आज के लिए इतना ही, और आपके कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं कोशिश करूंगा उनका जवाब देने की। और पुरानी वीडियोस का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो अगर आपको pwd के बारे में और भी कोई जानकारी चाहिए तो पुरानी वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए। आपके जो क्वेश्चंस हो सकते हैं वो पुरानी वीडियोज़ में आपको मिल जाएँ, ठीक है। और सब्सक्राइब ज़रूर करना है सबको।